आप सभी को जय मसीह की। Hindi Bible Study इस चैनल में आपका स्वागत है। आइए मिलकर एक नए विषय को आज हम सीखेंगे और आज हमारा विषय यह है कि हम बीमार क्यों होते हैं, हमारे शरीर में अनेक प्रकार की बीमारियाँ क्यों होती हैं। आज हम लोग Bible में से ये ढूँढने की कोशिश करेंगे और आज मैं आपके सामने छह ऐसे कारणों को बताना चाहती हूँ जिसके वजह से हम लोग बीमार हो सकते हैं। आइए हम लोग एक-एक कारण की ओर हमारे ध्यान को लेकर जाएँगे कि क्यों एक इंसान बीमार हो जाता है। सबसे पहला रीज़न ये है कि एक इंसान के अंदर पाप होता है। जब मेरे अंदर और आपके जीवन में, शरीर में हम लोग पाप करते हैं तो बहुत सारा संभावना यह है कि उस पाप के कारण हम लोग बीमार हो सकते हैं। उस बात को समझाने के लिए मैं दो आयतों को आपके सामने रखना चाहती हूँ और पहला आयत है यूहन्ना के सुसमाचार उसका पांचवा अध्याय और चौदहवीं आयत, जॉन 5:14 में हम उस 38 साल से एक इंसान बीमार था, वो एक कुंड के पास लेटा हुआ था। उस घटना को हम जानते हैं कि यीशु मसीह वहां पर आकर उस इंसान को चंगाई देता है, लेकिन चंगाई देने के बाद यीशु मसीह कहता है कि जा, फिर से पाप मत कर। वहां पर इस्तेमाल किया हुआ शब्द ऐसा है, फिर से पाप नहीं करना, ऐसा ना हो कि इससे भारी विपत्ति तुझ पर आ पड़े। मेरे प्रियो, जब यीशु मसीह कहता है फिर से पाप मत करना, इसका मतलब है कि पाप के कारण ये इंसान बीमार हुआ। दूसरा एक आयत मैं आपके सामने रखना चाहती हूं और वो है मरकुस दो का पांच। इस पद में हम पढ़ सकते हैं कि कुछ लोग एक लकवे से पीड़ित इंसान को यीशु के पास लेकर आते हैं। वो घटना को हम जानते हैं कि वो कमरे में इतने लोग थे कि वो लोग इस बीमार इंसान को वहां पर लेकर जा नहीं पाए और इसलिए वो लोग छत पर चढ़कर उस छत को निकालकर उस बीमार इंसान को यीशु के सामने उतारे। वहां पर यीशु मसीह उस इंसान को चंगाई देता है, लेकिन चंगाई देने से पहले यीशु मसीह वहां पर कहा हुआ एक लाइन इस प्रकार है, पुत्र तेरे पाप क्षमा हुए। जब यीशु मसीह कहता है तेरे पाप क्षमा हुए, उसके बाद यीशु मसीह वहां पर चंगाई देता है। तो मेरे प्रियो, इन दोनों पद में से हम लोग ये समझ सकते हैं कि पाप है वो वजह जिनके कारण ये दोनों लोग बीमार थे, शरीर में पीड़ित थे। तो हमारे जीवन में भी हम लोग सावधान रहना है। जब हम लोग शरीर में रहते हैं, जब हम लोग इस पृथ्वी में रहते हैं, तो हमारे शरीर के द्वारा हम पाप ना करें। पाप प्रभु के सामने छोटा बड़ा नहीं होता है। कोई भी गलत काम हम करते हैं वो प्रभु के सामने पाप है। इसलिए हमें ध्यान देना है कि गलत बातों या नशे में हमें नहीं फंसना है। हमारे अंदर जलन, ईर्ष्या, दिखावा, एक दूसरे के बारे में चुगली करना या प्रभु को पहला स्थान नहीं देना, झूठ बोलना, इस प्रकार के पाप में जब हम पड़ते हैं तब हमारे शरीर में हम बीमार हो सकते हैं। मेरे प्रियो, हम बहुत अच्छे से जानते हैं इस बात को कि हर बीमारी पाप के कारण नहीं हो सकता है, दूसरे कारण भी उसके हो सकते हैं, लेकिन पाप के कारण भी एक इंसान बीमार हो सकता है। तो आज हम लोग हमारे जीवन को जांचें। जब भी हम बीमार हैं तो प्रभु से कहें, प्रभु क्या मेरे जीवन में कुछ गलती हुई, आप मुझसे बात करना, मुझे दिखाना। अगर आप सच्चे मन से प्रभु से बात करेंगे तो परमेश्वर ज़रूर आपको बताएगा कि हाँ, उस दिन तुमने उस इंसान के बारे में बुरा सोचा। हो सकता है कि प्रभु कुछ और पाप हमें बताएगा, तो वो हमें और दीन और नम्र बनाना चाहिए और हम प्रभु से माफ़ी मांगे और परमेश्वर से जब हमें क्षमा मिलेगा तो परमेश्वर हमें चंगाई भी देगा। आइए हम दूसरी बात की ओर हम जाएँगे। दूसरा कारण कि क्यों एक इंसान बीमार होता है। दूसरा कारण की ओर हम आते हैं, एक इंसान तब भी बीमार हो सकता है जब उसके अंदर एक दुष्ट आत्मा कार्य करता है। इस बात को समझाने के लिए हम लोग एक आयत को निकालेंगे, लूका के सुसमाचार उसका ग्यारहवीं अध्याय और चौदहवीं आयत, लूक चैप्टर 11 वर्स 14। यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, फिर उसने एक गूँगी दुष्टात्मा को निकाला, जब दुष्टात्मा निकल गई तो गूँगा बोलने लगा और लोगों को अचंभा हुआ। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यीशु के पास ऐसा एक इंसान को लेकर आया जो बोल नहीं सकता, जो गूँगा था। जब दूसरे लोग देखते हैं तब इस इंसान की बीमारी क्या है कि वो बोल नहीं सकता, लेकिन जब यीशु के पास लेकर आया, यीशु मसीह उसको चंगाई देने से पहले उसके अंदर का दुष्ट आत्मा को डांट देता है, निकाल देता है और उसके बाद ये इंसान बोलने लगता है। तो यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि वो इंसान क्यों नहीं बात कर पा रहा था, क्योंकि उसके अंदर ऐसा एक दुष्ट शक्ति था जो उसके बोलने की क्षमता को बांध के रखा था। मेरे प्रिय भाई बहनों, बहुत बड़ी आत्मिक सच्चाई इसमें छिपी हुई है। जब एक इंसान के अंदर दुष्ट शक्ति काम करता है तब वो दुष्ट शक्ति उस इंसान को पीड़ित करता है और अलग-अलग प्रकार के बीमारियों को उसके शरीर में डालता है। नॉर्मल लोग जो है बहुत से वक्त उसको पहचान नहीं पाएँगे, लेकिन कब हम पहचानेंगे? जब हम एक आत्मिक दृष्टि से हम लोग प्रार्थना करेंगे, बातों को समझने की कोशिश करेंगे, तब हम समझ पाएँगे ये कोई नॉर्मल बीमारी नहीं है, ये इंसान इसलिए बीमार है क्योंकि उसके अंदर दुष्ट आत्मा का कार्य हो रहा है। और कैसे वो इंसान ठीक होगा? जब उसके अंदर की दुष्ट आत्मा को डांट कर निकाला जाएगा तब वो इंसान के अंदर अपने आप चंगाई प्रवेश करेगा।
मेरे प्रिय भाई बहनों, जब भी हम लोग किसी के लिए प्रार्थना करते हैं तब इस बातों को हमें याद रखना है कि दुष्ट आत्मा जो है एक इंसान को पीड़ित करता है और बाहरी दृष्टि से देखा जाए तो पहचानना मुश्किल है। बहुत से वक्त ऐसा होता है कि जब एक इंसान बीमार है, बहुत सारा टेस्ट किया जाता है, टेस्ट भी नॉर्मल आ जाता है, लेकिन उसका बीमारी का वजह पता नहीं चलता है। ऐसी सारी बातों में जो है बहुत से वक्त संभावना ये है कि वो इंसान को एक दुष्ट शक्ति सता रहा है या परेशान कर रहा है। इसलिए मेरे प्रियो, हमें भी ध्यान देना है कि हम लोग हमारे जीवन में ऐसा कोई भी कार्य ना करें जिसके कारण दुष्ट आत्मा का हमला हमारे जीवन में हो। हम जानते हैं, पिछले वीडियो में भी हमने सुना, जब शाऊल के जीवन में जलन था तब उसके शरीर में एक दुष्ट आत्मा प्रवेश किया और उसके कारण से जो है वो अपने जीवन में बहुत परेशानियों को अनुभव करने लगा। फिर हम देखते हैं वहां पर दाऊद को बुलाया गया जो वीणा बजाकर गाना गाने लगा और उसके कारण शाऊल अपने शरीर में आराम को महसूस किया। तो हम ऐसी बातों पर बहुत ध्यान दें कि हमारे जीवन के द्वारा हम कोई भी ऐसा काम ना करें जिसके कारण दुष्ट शक्ति हम पर हमला करे। आइए हम लोग अगली बात की ओर बढ़ते हैं। तीसरा कारण, एक इंसान क्यों बीमार हो सकता है, उसका कारण यह है कि उसके ऊपर एक दुष्टात्मा का अटैक हो रहा है, हमला हो रहा है। अब ये सेकंड और थर्ड पॉइंट में हमें कंफ्यूज नहीं होना है। सेकंड पॉइंट में मैंने इस प्रकार कहा कि एक इंसान के अंदर दुष्टात्मा प्रवेश किया है और उसको एक शारीरिक बंधन में बांध के रखा है। लेकिन तीसरा रीजन वो नहीं है। तीसरा रीजन ये है कि एक शैतानी हमला या शैतानी रुकावट तब एक इंसान के शरीर पर आ सकता है जब वो आत्मिक रीति में भी बढ़ने की कोशिश करता है। देखिए, जब हम लोग आत्मिक बातों में आगे बढ़ते हैं, शैतान उस बात को बिल्कुल पसंद नहीं करता है। इसलिए शैतान अपनी पूरी कोशिश को करता है कि वो इंसान को रोके, आत्मिक बातों में बढ़ने के लिए एक रुकावट बनकर बीमारी डाल सकता है। और उसको समझने के लिए हम लोग अय्यूब के जीवन को देख सकता है। अय्यूब के बारे में हम देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं कि वो बहुत ही एक खरा इंसान था, परमेश्वर के सामने निर्दोष था, परमेश्वर के साथ-साथ चलने वाला एक इंसान था। परमेश्वर खुद गवाही देता है कि अय्यूब मेरे दास बहुत अच्छा है, वो मेरे सामने निर्दोष है। और जब शैतान ये बात को सुनता है, शैतान कहता है वो इसलिए निर्दोष है क्योंकि आपने उसके चारों ओर सुरक्षा दिया है। जब उसके घर की संपत्ति को छुआ जाएगा, जब उसके शरीर को छुआ जाएगा, तब वो आपके नाम को निंदा कर कर छोड़ देगा। मेरे प्रियो, प्रभु यहाँ पर अनुमति देता है और शैतान अय्यूब पर हमला करता है। हम लोग जानते हैं अय्यूब ऐसे एक स्थिति में आता है जहाँ पर वो सब कुछ खो देता है। इतना ही नहीं, उसके शरीर में वो बहुत पीड़ा को महसूस कर रहा है। वो क्यों कर रहा है? क्योंकि शैतान उसके शरीर पर हमला कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो सही ट्रैक पे आगे बढ़ रहा है और इसलिए शैतान इस बात को झेल नहीं पा रहा है कि कैसे एक इंसान इतने अच्छे से प्रभु में आगे बढ़ सकता है, और इसलिए वो अटैक कर रहा है। पौलुस के जीवन में भी पौलुस कहता है कि शैतान का एक दूत भेजा गया है, मतलब मेरे शरीर में एक कांटा है जो मुझे बार-बार चुभता है, और वो प्रार्थना भी करता है, लेकिन परमेश्वर क्या कहता है कि मेरा अनुग्रह तेरे लिए काफी है। मेरे प्रियो, जब हम आत्मिक बातों में आगे बढ़ेंगे, प्रार्थना में आगे बढ़ेंगे, उपवास में आगे बढ़ेंगे, हम दूसरों के लिए प्रार्थना करते हैं, दूसरों के लिए हम लोग एक हेल्पफुल या एक उपयोगी बर्तन बन जाते हैं प्रभु के हाथ में, शैतान इस बात को सह नहीं सकता है और उस समय वो क्या करता है, हमारे शरीर पर हमला को डायरेक्ट करता है। मेरे प्रियो, हिम्मत नहीं हारना, क्योंकि जो कुछ हमारे साथ होता है वो प्रभु के अनुमति के साथ होता है। परमेश्वर ने अनुमति दिया तब जाकर शैतान अय्यूब पर हमला कर पाया, लेकिन परमेश्वर ने अय्यूब को पूरी रीति से त्यागा नहीं था। एक समय के बाद परमेश्वर ने फिर अय्यूब को उठाया, दुगना आशीष उसके जीवन में दिया। इसलिए ये बात हमें हिम्मत देने पाए। अगर आप ऐसा एक इंसान है जो आत्मिक बातों में बहुत आगे बढ़ रहे हैं और आप लोग दूसरों के लिए एक आशीष है और आपके शरीर में आप शैतानी हमला को महसूस कर रहे हैं, याद रखिए परमेश्वर इस बात को जानता है। पूरी रीति से नष्ट होने के लिए परमेश्वर अनुमति नहीं देगा। परमेश्वर आपके साथ है। इस परीक्षा से जब आप होकर जाएँगे, याद रखिए अय्यूब ऐसा एक समय पे आया जब वो दुगना आशीष को पाया। हम भी वैसे समय पर आएँगे जब हम दुगना आशीष को पाएँगे। तो हिम्मत रखिए, शैतान हमला करेगा, करने दो, लेकिन हम लोग परमेश्वर में सुरक्षित हैं। चौथा रीजन क्यों हम बीमार होते हैं, उसका एक वजह ये भी हो सकता है कि हम लोग गलत रीति से प्रभु मेज में शामिल होते हैं। और उस बात को समझाने के लिए कुछ आयतों को मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ, और वो है पहला कुरिन्थियों ग्यारहवीं अध्याय और उसके 28 से 31वीं आयत, first Corinthians chapter 11 verse 28 to 31 मैं आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, इसलिए मनुष्य अपने आप को जांच ले और इसी रीति से इस रोटी में से खाए और इस कटोरे में से पिए, क्योंकि जो खाते पीते समय प्रभु की देह को ना पहचाने वो इस खाने और पीने से अपने ऊपर दंड लाता है।
इसी कारण तुम में बहुत से निर्बल और रोगी हैं और बहुत से सो भी गए। मेरे प्रियो, यहाँ पर पौलुस कुरिन्थ के कलीसिया के लोगों से कहता है कि जब प्रभु मेज लेते हैं तो अपने आप को जांच कर लेना चाहिए कि क्या मेरे अंदर कोई पाप है। अगर है तो माफी मांगे, प्रभु के सामने माफी मांग कर प्रभु के साथ एक मेल मिलाप में आकर फिर ही प्रभु भोज में अपना हाथ को बढ़ाएं। अगर किसी के प्रति कोई कड़वापन है या किसी के प्रति आपका कुछ झगड़ा है या आर्ग्यूमेंट है तो उस, उसको जाकर सॉरी कहे, उसको सुलझाएं और फिर प्रभु मेज में आप अपना हाथ को बढ़ाएं। क्योंकि यहाँ पर लिखा है कि जो प्रभु मेज में शामिल होते हैं लेकिन गलत रीति से शामिल होते हैं तो परमेश्वर के दंड के हम योग्य हैं। प्रभु मेज या प्रभु भोज ऐसा एक आ, समय है जिसको हम लापरवाही के साथ या किसी भी रीति से, अनुचित रीति से हम लोग शामिल नहीं हो सकते हैं। बहुत से वक्त हम में से बहुत से लोग बहुत कैजुअली ले लेते हैं, सब लोग ले रहे हैं, चलो हमने भी बपतिस्मा लिया हम भी ले लेते हैं। नहीं प्रियो, हमें अपने आप को जांचना है और फिर इसमें शामिल होना है। पौलुस कुरिन्थ के कलीसिया से कहता है, और इसी कारण आप में से बहुत से लोग निर्बल हैं, आप में से बहुत से लोग रोगी हैं। क्यों? क्योंकि प्रभु का दंड आपके ऊपर है। मेरे प्रियो, अगर पिछले दिनों में आपने अनुचित रीति से प्रभु भोज में शामिल की हुआ है तो प्रभु से माफी मांग लीजिए और आगे भी बहुत सावधानी के साथ हमें हमारे जीवन को बिताना है और इस एरिया में हमें ध्यान देना है कि पाप को रखकर हम लोग प्रभु मेज में शामिल ना हो। आइए हम लोग अगले कारण की ओर हम बढ़ते हैं। पांचवा कारण क्यों एक इंसान बीमार हो सकता है या बीमारी का एक वजह यह है कि वो प्रभु की महिमा वहां पर प्रकट होना है। और उस बात को समझाने के लिए दो आयतों को आपके सामने मैं रखना चाहती हूँ। उसमें से एक आयत है यूहन्ना के सुसमाचार, उसका ग्यारहवीं अध्याय और चौथी आयत। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि लाजर जो मार्ता और मरियम का भाई था वो बीमार हुआ और बीमारी के बाद वो मर भी गया। लेकिन उनके बीमारी के बारे में यहाँ पर यीशु मसीह क्या कहता है, ग्यारह का चार में इस प्रकार लिखा है, यह सुनकर यीशु ने कहा, ये बीमारी मृत्यु की नहीं परंतु परमेश्वर की महिमा के लिए है कि उसके द्वारा परमेश्वर के पुत्र की महिमा हो। मेरे प्रियो, यीशु मसीह यहाँ पर कहता है लाजर अपने पाप के कारण नहीं है जो बीमार हुआ, कोई शैतानी हमला नहीं हुआ है यहाँ पर, लेकिन वो इसलिए बीमार है क्योंकि परमेश्वर की महिमा यहाँ पर प्रकट होना है। एक और आयत को आपके सामने मैं रखना चाहती हूँ और वो है यूहन्ना के सुसमाचार, उसका नौवां अध्याय और उसका दूसरा और तीसरा आयत। यहाँ पर उसके चेले ने उससे पूछा, हे रब्बी, किसने पाप किया था कि ये अंधा जन्मा, इस मनुष्य ने या इसके माता-पिता ने? यीशु ने उत्तर दिया, ना तो इसके, इसने पाप किया, ना इसके माता-पिता ने, परंतु ये इसीलिए हुआ कि परमेश्वर के काम उसमें प्रकट हो। यहाँ पर एक इंसान अंधा है, परमेश्वर के सामने आकर पूछा जा रहा है, क्या इसने पाप किया, क्या इसके मम्मी पापा ने पाप किया, क्यों ये अंधा है? देखिए, यहाँ पर लोगों को लग रहा है कि पाप के कारण बीमारी हो रहा है, लेकिन यीशु मसीह कहता है ये पाप के कारण नहीं है। हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं ये दुष्टात्मा के कारण नहीं है, दुष्टात्मा हमला नहीं है, पाप के कारण नहीं है, लेकिन ये बीमारी क्यों है? क्योंकि यहाँ पर परमेश्वर की महिमा प्रकट होना है। मेरे प्रियो, बहुत से वक्त हो सकता है आप अपने शरीर में बीमारी को अनुभव कर रहे हैं, आप दवाइयों को ले रहे हैं, आप प्रार्थना कर रहे हैं, आप बहुत सारे प्रार्थना रिक्वेस्ट को भी रखा होगा, लेकिन एक चंगाई को आप महसूस नहीं कर पा रहे होंगे। उसका क्या रीज़न हो सकता है? एक रीज़न ये भी हो सकता है कि परमेश्वर की महिमा आपके शरीर के अंदर या शरीर के द्वारा प्रकट होना है। एक समय ऐसा होगा जहां पर आप खड़े होकर गवाही देंगे कि इतने सालों से मैं पीड़ित थी या पीड़ित था, लेकिन परमेश्वर ने मुझे छुआ और पूरी चंगाई मेरे शरीर में दे दिया। तो मेरे प्रियो, हिम्मत नहीं हारना कि मैं प्रभु में हूँ, मैं प्रार्थना कर रही हूँ, प्रार्थना कर रहा हूँ, तो क्यों मुझे चंगाई नहीं मिल रहा, मिल रहा है। सवाल नहीं करना, क्योंकि परमेश्वर की महिमा आपके द्वारा प्रकट होना है। आइए हम लोग लास्ट बात की ओर हमारे ध्यान को लेकर जाएंगे। लास्ट कारण ये है कि बहुत से वक्त हम इसलिए भी बीमार होते हैं क्योंकि हम लोग हमारा ध्यान, अ, सही से नहीं रखते हैं। जिस प्रकार का खाना खाना चाहिए हम नहीं खाते हैं, जिस प्रकार का एक्सरसाइज करना है हम नहीं करते हैं, और इस कारण भी हम लोग बीमार हो सकते हैं क्योंकि हमारे शरीर में विटामिन्स का या न्यूट्रिएंट्स का डेफिशिएंसी है, कमी है हमारे शरीर में, और उसका कारण हम खुद है क्योंकि हम लोग हमारा शरीर का ख्याल नहीं रख रहे हैं। तो हम लोग हर बार एक आत्मिक नज़रिया से देखना अच्छा है कि हाँ पाप हो सकता है, हाँ शैतानी हमला हो सकता है, हाँ दुष्टात्मा हो सकता है, हाँ प्रभु की महिमा के लिए हो सकता है, लेकिन इनके अलावा भी एक रीज़न हो सकता है, वो ये है कि हम लोग हमारा शरीर का ख्याल नहीं रख रहे हैं। मेरे प्रियो, अगर आप अपना शरीर का ख्याल नहीं रख रहे हैं तो वो भी पाप है। वचन में लिखा है कि हमारा शरीर परमेश्वर का मंदिर है, तो हमें हमारा शरीर का ख्याल रखना है, हमारा शरीर स्वस्थ रहना चाहिए। इसलिए जो जो हमें करना है, जितना घंटे सोना है उतना घंटा सोना है, जितना हमें खाना खाना है उतना ही खाना है, ना कम खाना है ना ज़्यादा खाना है, जो परहेज करना है, जो एक्सरसाइज करना है, इन सारी बातों पर हमें हमारा ध्यान को देना है और हमारा शरीर का ख्याल रखना है, क्योंकि जब हम स्वस्थ रहेंगे तभी तो हम मेहनत कर पाएंगे, तभी तो प्रभु की सेवा हम कर पाएंगे। तो मेरे प्रियो, अब तक हमने एक छह कारणों की ओर हमारे ध्यान को लगाया। उन छह कारणों को मैं जल्दी से आपके सामने बताना चाहती हूँ। एक है पाप, एक है दुष्टात्मा ग्रसित लोगों के शरीर में बीमारी आ सकता है। तीसरा है दुष्टात्मा का हमला हो सकता है। चौथा है कि हम लोग गलत रीति से प्रभु मेज लेते हैं। पांचवा है कि प्रभु की महिमा के लिए एक बीमारी हमारे शरीर में आ सकता है। या छठवां है कि हम लोग हमारा शरीर का ख्याल नहीं रख रहे हैं। तो मेरे प्रियो, हमें देखना है कि किस कारण से हमारा शरीर में बीमारी है। हर बीमारी पाप के कारण नहीं है, हर बीमारी दुष्टात्मा के कारण नहीं है, हर बीमारी जो मैंने बताया अलग-अलग कारणों की वजह से नहीं होगा, लेकिन हमें चूज करना है और हमें प्रार्थना करना है। देखिए, एक आयत मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ और वो है तीसरा यूहन्ना और उसका पहला अध्याय और दूसरी आयत। यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, यूहन्ना यहाँ पे कहता है, हे प्रिय, मेरी ये प्रार्थना है कि जैसे तू आत्मिक उन्नति कर रहा है वैसे ही तू सब बातों में उन्नति करे और भला चंगा रहे। यूहन्ना यहाँ पे लोगों से कहता है कि ये प्रार्थना है कि तुम भले रहें और चंगे रहें। तो ये प्रार्थना हम लोग हमारे लिए भी ले लेंगे। प्रभु चाहता है कि हम भले रहें और चंगे रहें। तो क्यों ना हम लोग हमारे जीवन को समर्पण करें, हम लोग प्रार्थना करें कि परमेश्वर हमारे शरीर में ताकत दे, बल दे, ताकि प्रभु के राज्य के लिए हम लोग और ज़्यादा सेवा कर पाए। प्रभु इन वचनों के साथ आप सबको बहुत आशीष दे। जय मसीह की।